आज हमारे साथ दिल्ली यूनिवर्सिटी की Assistant Professor Doctor Najma Rehmani हैं। उनसे हम अदब और फेमिनिज्म के हवाले से कुछ गुफ्तगू करेंगे। मैम, पहला सवाल तो मेरा ये है कि अदब की मौजूदा सूरत हाल जो है, इससे आप किस हद तक मुतमईन हैं? क्या कुछ ख़दशात हैं आपके ज़हन में?
नहीं, आपके सवाल को मैं थोड़ा सा और चाहती हूँ कि थोड़ा वजाहत से आप कहें, अदब की मौजूदा सूरत हाल हिंदुस्तान में या पाकिस्तान में या दोनों ममालिक में?
नहीं, अदब की, उर्दू अदब की मौजूदा सूरत हाल दोनों ममालिक में, चूँकि आपका जाना पाकिस्तान में भी रहता है, सब जगह रहता ही है तकरीबन, तो आप जो उर्दू की मौजूदा सूरत हाल है उर्दू अदब की, उस हवाले से कुछ बताइए।
दोनों ममालिक के। जी जी। ये मौजूदा सूरत हाल को मैं दो हिस्सों में डिवाइड करके देखती हूँ। एक वो सूरत हाल जो पाकिस्तान में फ़िक्शन के ताल्लुक़ से और शायरी के ताल्लुक़ से, और दूसरा वो पहलू जो हिंदुस्तान में फ़िक्शन और शायरी के ताल्लुक़ से है और ज़बान के ताल्लुक़ से भी।
जी
ज़ाहिर है ज़बान को या लफ्ज़ों को अलहदा करके हमारे पास शायरी का या अफ़साने का कोई तसव्वुर नहीं होता।
जी।
हिंदुस्तान में अफ़साना लिखने वाले लोगों की एक लंबी फहरिस्त है अफ़साना निगारों की। कुछ नाम वाक़ियतन बहुत अच्छे हैं जिनकी शोहरत पाकिस्तान तक भी है, और कुछ लोग ऐसे हैं जो एक लंबे अरसे से लिख रहे हैं लेकिन अभी तक उनकी पहचान सफ़े अव्वल के लोगों में नहीं है। और मौज़ूआत के ताल्लुक़ से एक बड़ा फ़र्क ये है कि कम अज़ कम दो अफ़साना निगारों को मैं जानती हूँ जो मौज़ू और उन्हें बरतने का सलीक़ा दोनों एतबार से अपने हमअसरों से बहुत बहुत अलग हैं और एक अलग शनाख्त बना चुके हैं। अदबी सियासत की मैं बात इस वक्त यहाँ नहीं कर रही हूँ कि वो मामला बहुत डिफरेंट है।
जी जी
खालिद जावेद और सिद्दीक़ आलम, इनके यहाँ मौज़ू का ट्रीटमेंट, ज़बान और फ़लसफ़े की सतह पे जो एक नैरंगी और इनफिरादियत है वो इनके हमअसरों के यहाँ अभी तक मुझे किसी दूसरे के यहाँ नज़र नहीं आई है। उस पर बहुत सारे लोगों को इख्तिलाफ़ हो सकता है कि फ़लसफ़ा इन लोगों के यहाँ सतह पे नज़र आता है। मैं ये कहती हूँ कि फ़लसफ़े के बग़ैर अदब का, अफ़साने का या शायरी का या ज़िंदगी की आम चीज़ों का भी कोई तसव्वुर होता नहीं है। अगर ये फ़लसफ़ा लफ्ज़ों में सिर्फ फ़लसफ़ा ही रह जाए, उसके सहारे से कहानी आगे ना बढ़े, तो यकीनन ये सूरत हाल बेहतर नहीं होती। अहद जदीद में जहाँ फॉर्म्स बहुत शार्पली चेंज हो रही हैं, हैयतें बदल रही हैं, और अफसाने में भी जो पहले अफसाने की तारीफ़ किसी ज़माने में हम करते थे कि प्लॉट हो, वहदत तासुर हो, किरदार हो, ये सब कुछ हो, वो सारी चीज़ें बहुत पीछे कहीं रह गई हैं।
जी।
अभी हमारे सामने जो नया अफसाना है उसको न किरदार की ज़रूरत है, हालांकि किरदार कहीं ना कहीं पर्दे के पीछे रहता है, किरदार के बगैर और कहानी के बगैर अफसाने का कोई तसव्वुर नहीं है।
खालिद जावेद के यहाँ ये दोनों चीज़ें मौजूद हैं, लेकिन वो किस सतह पे हैं, उसका ट्रीटमेंट क्या है, वो कारी को समझना ज़रूरी है। उन कहानियों को पढ़ने के लिए मुझे लगता है थोड़ा सा तहम्मुल चाहिए, एक संजीदगी चाहिए।
जी
रवा रवी में पॉपुलर अदब की तरह हम उस अदब को भी पढ़ें जो एक मखसूस सतह से, एक मखसूस लेवल से लिखा जा रहा है, तो मेरा ख्याल है ये उस अदब के साथ नाइंसाफ़ी होगी।
जी जी बिल्कुल।
लेकिन कहीं हर चीज़ का इस दुनिया में एक मकसद है, अदब का भी एक मकसद है।
जी
वो हमारी ज़हनी तरबियत भी कर रहा है, हमें हमारे समाज की खारजी पहलुओं से तरक्की पसंद तहरीक ने जोड़ा, लेकिन बातनी पहलुओं से भी तो जोड़ना ज़रूरी है ना हमें अपने आप को।
जी जी बिल्कुल।
हमारे एहसास की और जज्बे की तरबियत लिटरेचर से होती है।
कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो मतलब अंदरूनी जब्र के तहत लिखी जाती हैं।
एग्जैक्टली। तो दो तरह का अदब होता है। एक अदब वो होता है जो हंगामी हालात के तहत लिखा जाता है, जैसे इस वक्त मुझे याद आ रहा है गालिबन नींव की ईंट उनका था, हुसैनुल हक का या अब्दुल समद का अफसाना था, जो बाबरी मस्जिद के हादसे के तनाजुर में लिखा गया था।
जी जी
बहुत खूबसूरत अफसाना था। हादसाती सतह पे जो अदब वजूद में आता है वो अलग नहज का होता है, वो उस वक्त हमें बेहद मुतासिर करता है। लेकिन एक अदब वो होता है जो उन हादसों से गुजरने के बाद भी हमारा अपना असर हमारे जहन पे मुर्तसिम करता है।
जी
उसी अदब को गालिबन हम आफाकी अदब कहते हैं कि वो ज़िंदगी के हर पहलू को समेटते हुए, ज़िंदगी के मामलात को समेटते हुए हमें कहीं अपने साथ शामिल करता है और हमारे साथ शामिल होता है।
जी जी जी
बहुत कम अफसाना निगारों के यहाँ मैं देखती हूँ कि ये मामला है।
जी।
रहा सवाल शायरी का, मेरा ख्याल है आपके सवाल का जवाब में ही पूरा इंटरव्यू निकल जाएगा। दूसरा मसला शायरी का सामने आया।
शायरी।
शायरी को लेके हिंदुस्तान में मेरे लिए बहुत उम्मीद अफजा सूरत हाल नहीं है, चंद एक शायरों को छोड़ के। मुझे लगता है कि जज्बाती सतह पे भी हम अपने कंटेम्प्रेरीज से, जो हमारे काउंटर पार्ट्स पाकिस्तान में हैं शायर, उनके यहाँ शायरी जिस नहज पे, ख़ासतौर से नसरी नज़्म का चलन हमारे अभी भी बहुत लोगों ने कबूल भी नहीं किया है कि नसरी नज़्म पाकिस्तान में बहुत अच्छी शायरी हो रही है, सईदुद्दीन है।
जी जी बिल्कुल नहीं किया है। और पाकिस्तान में इस पर बहुत अच्छी शायरी हो रही है। हमारे यहाँ ले दे के एक शफीक फातिमा शहरा ने कुछ नज़में कही हैं इस तरह की।
नहीं, नसरी नज़में कुछ और लोग भी कह रहे हैं, नसरी नज़्म पे एतराज़ात भी हो रहे हैं, लेकिन नसरी नज़्म कही भी जा रही है।
जी जी बिल्कुल।
मैंने सिद्दीक आलम अफसाना निगार हैं, उनकी बहुत सी नसरी नज़में पढ़ी पिछले दिनों, गालिबन इस बात की किसी शुमारे में आई थी।
जी
लेकिन नसरी नज़्म के उरूज का पूरा सेहरा इस वक्त पाकिस्तान के सर जाता है कि हमारे पास ज़ीशान साहिल पाकिस्तान के, सईदुद्दीन पाकिस्तान के, अहमद साहिल की कुछ नज़में हैं, वो भी पाकिस्तान से ही हैं।
जी जी।
तो जितने अच्छे और बड़े नाम, अफजाल अहमद सैयद हैं, तनवीर अंजुम हैं, सारा शगुफ्ता का तो पूरा मामला ही नसरी नज़्म का है।
अफजाल अहमद सैयद हैं, तनवीर अंजुम हैं, सारा शगुफ्ता ने शायरी की है। जी जी।
तो ये तमाम लोग 5 या 6-7 बड़े नाम, ये सब के सब पाकिस्तान में हैं।
पाकिस्तान में। जी
हिंदुस्तान में ना तो ग़ज़ल के हवाले से ना नज़्म के हवाले से कोई एस्टैब्लिश्ड नाम हमारे सामने नहीं है।
जी। अच्छा मैम, जैसे आप हिंदुस्तान में ये देख रही हैं कि हिंदुस्तान में कहानी की सतह पे कुछ दो तीन नाम ऐसे हैं और पाकिस्तान में इस तरह की शायरी हो रही है।
हम्म हम्म
इससे मिलता जुलता सवाल मैम एक ये है कि आपके नज़दीक अच्छा अदब जो है, चूँकि अदब के चोर दरवाजे से बहुत सारे लोग ऐसे दाखिल हो गए हैं कि जिनको अदब उसी दरवाजे से वापस निकाल देना चाहिए, लेकिन अब वो इतनी ताकत के साथ अदब के उस दरवाजे से अंदर आ गए हैं कि आम कारी जो है वो समझ भी नहीं पा रहा अच्छा अदब क्या है।
हम्म हम्म।
तो आप क्या समझती हैं कि अच्छे अदब की पहचान कैसे हो, कैसे पहचाना जाए कि ये अच्छा है?
आपका सवाल इतना मज़ेदार है कि आम कारी समझ नहीं पा रहा है कि अच्छा अदब क्या है।
जी।
देखिए, अच्छे अदब को जानने के लिए बुरे अदब का होना ज़रूरी है।
हाँ, ये तो है।
तो आप जो लोग चोर दरवाजे से आए हैं अंदर, उनका आना भी हमारे लिए नेमत है कि कम अज़ कम उस हवाले से हम अच्छे और बुरे अदब के दरमियान फ़र्क कर पा रहे हैं।
जी
तो अच्छा अदब वो है जो हमारे जज्बात की तरबियत करे, हमारे जहन की तरबियत करे, और अच्छा अदब वो भी है जो सिर्फ रिपोर्टिंग ना करे वाक़यात की। उन वाक़यात से पैदा होने वाले तासुर को अगर आप कारी तक कन्वे करने में कामयाब हैं
जी
तो वो अच्छा अदब है। अफसाने पढ़ते हुए कई बार मैंने महसूस किया कि कुछ लोग वाक़यातन सिर्फ रिपोर्टिंग करते हैं, उसमें अगर जज्बे का रस शामिल ना हो तो आपको ताजगी का एहसास नहीं होता।
जी। नहीं होगा बिल्कुल।
ये सूरत हाल हमारे यहाँ बहुत से अफसाना निगारों के साथ पेश आई कि उन्होंने शुरू में बहुत अच्छा लिखा और फिर ज़्यादा लिखने के लिए उज़ूद नवीसी ने उन्हें कहीं ना कहीं डैमेज किया और आहिस्ता आहिस्ता वो रिपीट करके रिपोर्टिंग की हद तक उतर आए।
अच्छा मैम, Urdu fiction के हवाले से एक बयान तो शम्सुर रहमान फ़ारूकी साहब का है जो हमारे सबसे बड़े नाकिद हैं, और अफसाने की हिमायत उन्होंने पूरी किताब लिखी, और जिस किताब को पढ़ने के बाद ये लगता है कि ये अफसाने की हिमायत में नहीं बल्कि अफसाने की रद्द में लिखी गई किताब है।
हम्म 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 जी।
और दूसरी तरफ मंटू जैसा कहानीकार हमारे पास मौजूद है जिसने अपने आप को सिर्फ कहानी के बलबूते पर मनवाया है।
हम्म
तो आप क्या समझती हैं कि फारूकी साहब ने ये जो अफसाने की हिमायत में किताब लिखी और एक तरफ मंटू खड़ा है, आप क्या समझती हैं मैम इससे?
हम्म। भाई, मैं तनकीद और तख्लीक को ज़रा अलग अलग रखती हूँ।
जी
तो तनकीद निगार का अपना एक मैदान है कि वो तख्लीक पढ़ के वो क्या सोचता है या वो उन्हें किन पैमानों पे जांचता है और परखता है। लेकिन तख्लीक एक आज़ादाना अमल है। आप मंटू को का कंपैरिजन शम्सुर रहमान फ़ारूक़ी से नहीं कर सकते।
जी जी बिल्कुल।
हालांकि शम्सुर रहमान फ़ारूक़ी नक़ाद होने के साथ साथ तख्लीक़कार भी हैं।
जी बिल्कुल।
उनका नावल तो खासा मशहूर हुआ, बहुत सारे लोगों ने कहा भी कि कई चांद थे सरे आसमां, नॉवेल नहीं है।
जी जी उर्दू का सबसे बड़ा नॉवेल है।
नहीं, ये भी कहा गया कि नॉवेल ही नहीं है, ये तो कल्चरल तारीख है।
जी जी।
बात वही है जो मैंने पहले आपसे कहा था, आप उस कल्चरल तारीख के साथ अपना एहसास, अपना तासुर अगर शामिल कर रहे हैं तब कामयाब तख्लीक है।
जी
लेकिन अगर आप तजर्बे में एहसास को शामिल नहीं कर रहे हैं, तख्लीक को तनकीद की नज़र से नहीं देखना चाहिए।
जी
बहैसियत कारी, मैं तनकीद निगार नहीं हूँ, लेकिन बहैसियत कारी मैं ये ज़रूर देखती हूँ कि कौन सी चीज़ ऐसी है जो मेरे अंदर उतर गई है, और ये जिम्मेदारी अफसाना निगार की या शायर की है कि वो किस तरह लिखे कि कारी के अंदर, कारी की रूह में उतरे।
जी जी जी।
जो चीज़ या जो भी तख्लीक मेरी रूह में उतर रही है वो मेरे लिए कामयाब है।
मैम
तनकीद निगार उसे कुछ भी कहें, नक़ाद बहुत कुछ कहते हैं, उनके सामने पैरामीटर्स होते हैं कि देखिए इसमें ज़मानी बोध नहीं है, यहाँ उसने तकनीक में कुछ गड़बड़ कर दी है।
जी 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 बिल्कुल, हाँ जाहिर है। जी
मेरे लिए सारी चीज़ें मानी नहीं रखती।
जी।
मेरे लिए मानी ये रखता है कि जो लिखा गया है उसे मैंने कैसे रिसीव किया है। तो
लेकिन मैम एक चीज़ और कही जाती है, जैसे तरक्की पसंद तहरीक के लिए ये कहा जाता है कि उस ज़माने में फिक्शन बहुत अच्छा लिखा गया और जदीदियत में शायरी बहुत अच्छी की गई। आप क्या समझती हैं?
देखिए, फिर मैं मजरूह को कहाँ रखूं,
जी।
मैं फैज़ को कहाँ रखूं, और साहिर की कई चीज़ों को मैं कहाँ रखूं, पूरे साहिर को नहीं तो साहिर के एक सिलेक्टिव पार्ट को कहाँ रखूं, मखदूम की सिलेक्टिव चीज़ों को मैं कहाँ रखूं।
हालांकि ये तरक्की पसंद से थोड़ा। जी जी
ये बड़े नाम हैं और इनमें से कई चीज़ें मुझे वाक़ईतन आज भी बहुत पसंद है।
जी
वो जो हंगामी हालात के तहत लिखी गई वो भी पसंद है। तो ये कहना कि उस ज़माने में फिक्शन बहुत अच्छा लिखा गया, शायरी अच्छी नहीं लिखी गई, वो मामलात बिल्कुल दूसरे थे। आप देखेंगे फिक्शन के और शायरी के मौज़ूआत अक्सर अहदों में कमोबेश एक जैसे होते हैं या मिलते जुलते होते हैं।
जी।
जैसे जदीदियत के तहत जो फिक्शन लिखा गया और जो शायरी लिखी गई उसका ताल्लुक बातिन से ज़्यादा और खारिज से कम है।
कम था,
यही मामला तरक्की पसंद तहरीक के साथ है कि उस शायरी का ताल्लुक और उस फिक्शन का ताल्लुक खारिज से है, क्योंकि ये उस वक्त का तकाजा है।
खारिज से ज़्यादा बाकी। जी जी।
तो ये कहना किसी भी फिक्शन के बारे में, किसी शायरी के बारे में उस अहद में ये चीज़ अच्छी लिखी गई और ये चीज़ ख़राब लिखी गई, जैसे अभी की बात मैंने कही, नहीं मैं नहीं मानती।
आप इसे नहीं मानती। जी
मैं आज के हवाले से अगर मैं कहूँ तो हिंदुस्तान में मुझे ऐसा लगता है कि इस वक्त बहुत अच्छा फिक्शन और बहुत अच्छी शायरी दोनों ही नहीं हो रहे हैं।
जी। आप अपने पहले जो आपने स्टेटमेंट दिया है उसको रद्द कर रही हैं कि हिंदुस्तान में फिक्शन लिखा जा रहा है, पाकिस्तान में शायरी।
क्या, कौन सा? मैंने ये नहीं कहा था कि फिक्शन, मैंने ये कहा था कि बहुत लोग फिक्शन लिख रहे हैं, अच्छे और बुरे की बात मैंने उस वक्त नहीं कही थी।
जी। कुछ लिखने वाले। जी जी अच्छा। जी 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 जी
ये स्टेटमेंट मैं इस वक्त दे रही हूँ कि हम पाकिस्तान से कंपेयर करते हुए देखें तो अच्छा फिक्शन और अच्छी शायरी हमारे यहाँ नहीं हो रही है, चंद एक नामों को छोड़ के।
जी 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 राइट, बिल्कुल।
मतलब तखसीस तो है।
मैम अब तर्जुमे की तरफ आते हैं। आपने तराजुम बहुत सारे किए हैं।
तर्जुमा ही हाँ।
आपने हिंदी से उर्दू से हिंदी में और अंग्रेज़ी से उर्दू में बहुत सारे तर्जुमे किए हैं, लेकिन जब आपने उर्दू से हिंदी में कहानियों के तर्जुमे किए तो खालिद जावेद की एक किताब का तर्जुमा किया, तो हालांकि उन्हें बहुत मुश्किल कहानीकार माना जाता है, तो आपने मतलब खालिद जावेद का ही इंतखाब क्यों किया उस तर्जुमे के लिए?
हम्म हम्म हम्म। एक बहुत मज़े की बात मैं आपको बता रही हूँ और उसका जवाब मुझे भी आज तक नहीं मालूम है कि ऐसा क्यों हुआ। खालिद जावेद का पहला मजमुआ बुरे मौसम में जब आया और मैंने उससे पढ़ा तो उसने मुझ पे कोई खुशगवार तासुर नहीं छोड़ा, लेकिन कुछ था कि मैंने उससे पढ़ा, मुझे लगा कुछ अलग है, ज़िंदगी से कटा हुआ तो है। देखिए, हमारी सोच वक्त के साथ बदलती है। उन दिनों मैं सोचती थी चीज़ों को बहुत खुशगवार होना चाहिए, ज़िंदगी से बहुत जुड़ा हुआ होना चाहिए, बहुत पॉजिटिव होना चाहिए। तो वो जो एक मुस्बत एहसास है, वो एहसास खालिद जावेद की कहानियों में कभी भी नहीं होता।
जी
मुस्बत एहसास मैं वावैन में कह रही हूँ, वो जिसे आम तौर पे लोग मुस्बत एहसास कहते हैं।
जी जी जी
लेकिन मुझे लगा कि कुछ अलग तो है, कोई चीज़ तो है जो मुझे उस तरफ लेके जा रही है जिसे मैं समझ नहीं पा रही हूँ। तो वो कहानियाँ अलग थीं। मैंने खालिद जावेद से जब मेरी मुलाकात हुई उन दिनों, बहुत फॉर्मल सी एक मुलाकात थी, बहुत जान पहचान नहीं थी, तो मैंने उनसे कहा भी कि आपकी कहानियों में अंधेरा बहुत है।
जी
तो उन्होंने बहुत खामोशी से मुस्कुरा के, खामोश रहने में खामोशी शायद अपने आप में एक जवाब होती है, मुस्कुरा के खामोश हो गए। लेकिन उस अंधेरे ने कहीं ना कहीं अपने आप को मुझसे मनवा लिया। मुझे लगा कि इन कहानियों को हिंदी तक भी पहुंचना चाहिए और मैंने उसको तर्जुमा किया। हालांकि उसमें काफ़ी परेशानियां भी आई, बहुत लंबे अरसे तक पेंडिंग पड़ा रहा, कुछ चीज़ सूरत हाल ऐसी थी कि मैं उसको देर तक कर नहीं पाई।
जी। नहीं, और ज़रूरी भी है, चूँकि हिंदुस्तान में मैम हम ये देखते हैं कि उर्दू में ख़ास तौर से तराजुम बहुत कामयाब हैं और ना अब तर्जुमे किए जा रहे हैं, लेकिन इसके बरखिलाफ़ अगर हम पाकिस्तान में जाएँ तो अजमल कमाल पूरा का पूरा एक रिसाला ही निकालते हैं, और जितना भी आलमी अदब दुनिया में बहुत सारे हैं।
दुनियाज़ाद में बहुत से चीज़ें शामिल होती हैं। उसके अलावा पिछले दिनों मैं लाहौर गई थी तो मैंने देखा कि जितने अच्छे तर्जुमे आलमी अदब के, और दूसरे आलमी अदब में सिर्फ अंग्रेज़ी के नहीं, स्पेनिश से, जर्मनी से, दूसरी ज़बानों से जो तर्जुमे अंग्रेज़ी में आए वो अंग्रेज़ी से या बराह रास्त उन्हीं ज़बानों से उर्दू में आ रहे हैं।
जी जी बिल्कुल।
और पाकिस्तान में बड़े पैमाने पे ये काम चल रहा है।
ये खुशकुन सूरत हाल है वहाँ के कारी के लिए भी और वहाँ के लिखने वालों के लिए भी कि उन तर्जुमों के हवाले से कम अज़ कम वो जो एक ज़हनी तरबियत तख्लीक़कार की भी होती है, अफसाना निगार की या शायर की, उन लोगों की हो रही है। हम लोग उससे महरूम हैं। आपके इसी सवाल ने मुझे मेरे जहन में कहीं ना कहीं ये बात आ गई कि आखिर क्या वजह है कि हमारे अदब ने और पाकिस्तान के अदब में एक खलीज बढ़ती चली जा रही है।
जी जी जी।
मेरा ख्याल है बड़ी वजह यही है कि वो लोग तर्जुमों के हवाले से आलमी अदब से मुतारिफ़ हैं, हम लोगों तक वो नहीं पहुंच रहा है, तो हम एक महदूद दायरे में रह गए हैं, हमारा अफसाना निगार भी और हमारा शायर भी।
हम आलमी अदब से। जी जी। हाँ, अब मैम फेमिनिज्म के हवाले से चूँकि आप एक्टिविस्ट हैं और फेमिनिज्म के हवाले से गालिबन आपका काम भी है, पीएचडी का कुछ हिस्सा एमफिल का काम है, तो उस हवाले से कुछ अभी मैम चूँकि इस तहरीक को भी मेरे ख्याल से 100 साल से ज़्यादा अरसा हो गया है।
एमफिल का काम मेरा था जी। कहाँ, उससे बहुत कम है अभी, बहुत ही कम है।
अच्छा, 100 साल। अच्छा, तो ये अभी मैं एक किताब, अच्छा, अभी मैं एक किताब पढ़ रहा था पिछले दिनों, तो उसमें डॉक्टर एलेक्स कैरल जो नोबेल इनाम याफ्ता हैं, उनका एक स्टेटमेंट मैंने पढ़ा।
हाँ, 60-70 साल से ज़्यादा नहीं है। हम्म हम्म
उन्होंने ये कहा कि औरतों को जो है मर्द की बराबरी करने की ज़रूरत नहीं है, वो अपने दायरे में भी तरक्की कर सकती हैं।
हम्म
तो आप क्या समझती हैं कि फेमिनिज्म की पूरी तहरीक जो है वो जिस तरह घर से बाहर आना, नौकरी करना या और सारी चीज़ें हैं, इनको आप किस ज़ाविये से देखती हैं? कहीं ना कहीं ऐसा भी लगता है कि औरतों का इस्तेहसाल भी होता है इस तरह।
हम्म।
तो चूंकि आप एक्टिविस्ट भी हैं फेमिनिज्म की, तो आप बताइए कि आप क्या समझती हैं कि ये।
देखिए, अपनी शनाख्त तो ज़रूरी है Zamarrud. जहाँ जो लोग हसास हैं वो अपनी शनाख्त पे हमेशा जोर देते रहे हैं, और ऐसा बिल्कुल नहीं है कि औरत ने आज बाहर निकलना शुरू किया है।
जी जी,
क्या हमारी तारीख में ऐसी मिसालें नहीं हैं जहाँ औरतों ने औरत होने के बावजूद अपनी एक शनाख्त कायम की है?
बिल्कुल, बहुत मिसालें हैं इसकी।
और बहुत मिसालें हैं। ये अलग बात है कि वो मिसालें तारीख में एलीट क्लास की हैं सिर्फ, जो हमारे सामने आई हैं।
जी जी जी
मुमकिन है अवाम में भी ये सब कुछ रहा और तारीख क्योंकि हमेशा खवास के लिए लिखी गई, इसलिए वो औरतें शामिल ना हो पाई हों।
जी। लेकिन फिर भी जो मालूम तारीख हमारे पास मैम है ना, उस पर हम ये देखते हैं कि कोई ऐसा बड़ा कारनामा बिलमुकाबिल मर्दों के औरतों ने अंजाम नहीं दिया, चाहे वो आर्टिस्ट कारण, जैसे आपने कोई बड़ा आर्टिस्ट पैदा नहीं किया, आपसे मुराद में आपने कोई बड़ा शायर पैदा नहीं किया, तो आपने कोई बड़ा फिक्शन निगार पैदा नहीं किया उस तरह, तो बाहर आके भी मतलब
कारनामे से आपकी क्या मुराद है? मैं समझ रही हूँ। बाहर आके कितना अरसा हुआ है Zamarrud?
जी
मैं वही कह रही हूँ कि खवास की बात अगर आप कर रहे हैं तो हम अतिया फैजी जैसी औरतों को भूल जाते हैं कि जिनके मद्दा शिबली भी रहे, जिनके मद्दा इकबाल जैसे लोग भी रहे, जो कोई बड़े फिलोसफर्स थे।
जी, ऐसी मिसालें बहुत खाल खाल हैं, तो मतलब जी
एलीट क्लास था ना तब, उस वक्त तक तालीम मर्दों में भी एलीट क्लास में थी और एलीट क्लास की औरतों में उससे भी कम थी। होता ये है, हमारी जो पूरी मालूम तारीख जिसे आप कहते हैं, उस मालूम तारीख में मर्द हमेशा, क्योंकि सोसाइटी पेट्रियार्कल रही है, मर्द बुनियाद रहा है मुआशरा ज़माने कदीम से, तो उसमें सारी बरकतें चेंजेस की या तब्दीली की पहले मर्दों के हिस्से में आती हैं, उसके बाद वो औरत तक पहुंचती हैं। अब जो ये समाज बदलना शुरू हुआ है तेज़ी से पिछले 70-80 साल में, आलमी सतह पे, हिंदुस्तान में और पाकिस्तान में, एशियन कंट्रीज में तो अभी भी ऑफ कोर्स हाँ है, मुस्बत है, लेकिन नताइज नहीं, असरात हैं अभी।
जी, इसके नताइज मुस्बत हैं, आप क्या समझती हैं, नताइज मुस्बत हैं? ऐसा
इसके नतीजे अगले 100 साल में हमें दिखाई देंगे कहीं, लेकिन तारीख में ऑफ कोर्स कौमों की तारीख में 10 साल 20 साल अहमियत नहीं रखते, कोई मानी नहीं रखते।
अच्छा, अच्छे या बुरे कोई मायने नहीं।
चेंज को अगर देखना चाहते हैं तो हमने सदियां इंतजार करने के लिए गुजारनी पड़ती हैं। और जो चेंज पिछले 20-25 साल में इंटरनेट से या जो हमारे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है उसके ज़रिए जो चेंज तेज़ी से आया है, आप देखिए एडवर्टीजमेंट सभी बदल गए हैं। जो इश्तहार इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में आते हैं, पहले वो बहुत मखसूस किस्म के इश्तहार होते थे। जैसे सेकेंड मैरिज का मामला, बहुत छोटी बात बता रही हूँ आपको, हाली ने भी दूसरी बेवाओं की दूसरी शादी की बड़ी वकालत की और नज़में लिखी, वो समाज में एक चेंज आते थे, लेकिन किसी औरत ने नहीं लिखी। वो चेंज आज हम देखते हैं कि वो एक उसने एक बाकायदा कदर की हैसियत इख्तियार कर ली है। जिस चीज़ के लिए पहले तहरीक चलाई जा रही थी, एक छोटी सी चीज़, बहुत सारे चेंजेस में एक चेंज ये भी था कि बेवा की दूसरी शादी होनी चाहिए, उसके लिए तहरीक चलाई जा रही थी पूरी। आज वो समाज की कदर की हैसियत से हमने कबूल कर ली है, हमारे लिए कोई बहुत यूजुअल चीज़ नहीं है। या किसी बूढ़े आदमी ने या बूढ़ी औरत ने शादी कर ली तो वो चर्चा का सबब हो जाता था, अखबार में छपी हुई खबर हो जाता था कि 70 साल के आदमी ने या औरत ने शादी कर ली, अपने ही किसी हम उम्र से, 70 साल की किसी आदमी औरत से।
जी
आज वो समाज की वो हकीकत है जिसे हमने कबूल कर लिया है। अब हम सुनते हैं अच्छा हाँ ठीक है कर ली भी, उनकी ज़रूरत है। समाज में वो तब्दीली आने में 50, 60, 70 साल लग गए और अभी भी उस सतह पे नहीं आई।
जी,
इसी हवाले से ज़किया मशहदी की एक कहानी बहुत अच्छी मुझे लगी थी, माँ। हालांकि अब बहुत सारे लोगों से मैंने बात की तो उन्होंने कहा कि नहीं कहानी में तो कोई दम नहीं है, लेकिन मुझे अच्छी लगी। एम्पावरमेंट की सूरतें क्या हैं? एम्पावरमेंट सिर्फ खारजी सतह पे या वाक़ियतन औरत अपने आप को ताकतवर अंदर से महसूस करती है और कहीं ना कहीं वो सोचती है कि मर्द कुछ मामलात में बातनी सतह पे या इमोशनल लेवल पे औरत से कमज़ोर है। और बीइंग वुमेन मैं ये जानती हूँ कि मर्द कई जगहों पे औरत से कमज़ोर है। वो ये रहा है कि एम्पावरमेंट फेमिनिज्म से अलग करके मत देखिए इन सारी चीज़ों को।
नहीं, यहाँ मसला जी जी
फेमिनिज्म भी तो एम्पावरमेंट ऑफ वुमेन है ना, कि औरत को बाइख्तियार कैसे बनाया जाए।
जी जी।
क्या सिर्फ खारजी सतह पे बाइख्तियार बना देना काफ़ी है, या मर्द और औरत के अंदर नफ्सियाती या जज्बाती सतह पे बराबरी का वो एहसास पैदा हो? उस नुक्ता नज़र से देखूं तो उर्दू में तो फेमिनिज्म की तहरीक ही नहीं है कोई।
लेकिन लोगों, जी नहीं, दोनों का दायरा कार भी तो मुख्तलिफ है ना, तो उसी दायरे में।
वो किसने सेट किया?
जी
भाई आज के समाज में दिल्ली जैसे शहर में पहले ये कहा जाता औरत और मर्द के दरमियान डिवीजन ऑफ लेबर है, काम को तकसीम कर दिया गया है, तो और उसी काम की उसी तकसीम ने दरअसल इस फर्क को कायम किया।
जी।
ये नाबराबरी काम की तकसीम की वजह से हुई। लेकिन अब जहां कौन सी काहे में
नहीं, नाबराबरी नहीं है इसमें, बराबर और नाबराबरी का जो फेमिनिज्म के हवाले से जो गुफ्तगू हो।
फेमिनिज्म की तहरीक क्यों शुरू हुई आप बताइए?
जी नहीं, मैं
यूरोप में ये तहरीक इसलिए आई कि औरत को मर्द के बराबर हुकूक हासिल नहीं है। सर सैयद ने भी कहा, जब औरतों की तालीम की बात आई तो शुरू में उन्होंने कहा भाई मर्द पढ़ जाएंगे तो औरतें खुद ब खुद पढ़ जाएंगी, उनके लिए अलग से कोई तालीमी इदारा कायम करने की ज़रूरत नहीं है।
जी ज़रूरत नहीं है।
नाबराबरी तो है ये, इससे हम इनकार नहीं कर सकते।
जी
और ये नाबराबरी दरअसल आप पीछे बिल्कुल हिस्टोरिकली बहुत पीछे जाएं तो आप देखेंगे जब से समाज में इर्तिक़ा के आसार पैदा होने शुरू हुए और डिवीजन ऑफ लेबर शुरू हुआ, इंसान ने एक जगह रहना सीखा, वहीं से काम की तकसीम शुरू हुई। और जहां से काम की तकसीम शुरू हुई, आप कहेंगे कि आप तो मार्क्सी नुक्ता नज़र से बात कर रही हैं, लेकिन वो एक नुक्ता नज़र है और उससे अभी तक भी लोग बहुत ज़्यादा इख्तिलाफ कर नहीं पाए हैं। और वो सारी चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता जनरेशन्स के बाद हमारी नफ्सियात का, हमारे लाशऊर का हिस्सा बनती हैं। वो जिस नाबराबरी की बात मैं कर रही हूँ वो इज्तिमाई लाशऊर का हिस्सा है, जिसे हम अभी भी अपने आप से पूरी तरह काट के अलग नहीं कर पाए हैं। फेमिनिज्म की उन तहरीकों के बावजूद जो अदबी सतह पे और सियासी सतह पे हम लोगों ने देखी और सुनी, जिनका पूरी तरह से इम्प्लीमेंटेशन आज तक हमारे हिंदुस्तान में तो कम अज़ कम हो ही नहीं पाया है, यूरोपियन माशरे में भी नहीं हो पाया है।
जी माशरे में नहीं। हाँ चलिए मैम, अब नसाई मतलब फेमिनिज्म से नसाई अदब और नसाई तहरीक की तरफ आते हैं। हमारे यहाँ परवीन शाकिर नसाई अदब की सबसे बड़ी अलम्बरदार या एक इस्टेब्लिश शायर जो है वो मानी जाती हैं। इसके बिलमुकाबिल और बहुत सारे ऐसी शायरात हैं जिन्होंने बहुत अच्छी शायरी की है। शफीक फ़ातिमा शहरा का नाम हमारे सामने है। क्या वजह है मैम कि परवीन शाकिर को जो पजीराई मिली, जो शोहरत मिली, वो बाकी किसी के हिस्से में नहीं आई, जबकि शफीक फ़ातिमा शहरा की शायरी जो है कभी कभी मुझे लगता है कि वो बहुत बहुत उम्दा शायरी है इन तमाम लोगों के मुकाबले में।
शफीक फातिमा शरा की शायरी दरअसल आम कारी के लिए ज़रा शोहरत कैसे मिलती है किसी भी अफसाना निगार को या शायर को? शोहरत के लिए बहुत सारे लोगों का किसी एक चीज़ को समझना या पसंद करना शोहरत होती है।
जो लोग एक मखसूस नुक्ता नज़र से लिखते हैं या मखसूस नहज पे लिखते हैं, जैसे कुर्रतुलैन हैदर को पज़ीराई मिली हिंदुस्तान आने के बाद, और बहुत सारे लोगों ने कहा, गालिबन हमीद नसीम भी उनमें शामिल थे, जिन्होंने ये कहा कि शफ़ीक फ़ातिमा शेरा शायरी की कुर्रतुलैन हैदर हैं।
जी,
शफ़ीक फ़ातिमा शेरा जिस अंदाज़ की शायरी करती हैं उसे आम कारी के लिए समझना, उसकी तह तक पहुंचना थोड़ा मुश्किल है।
मुश्किल है,
इसीलिए वो शोहरत जो परवीन शाकिर को मिली कि उनके यहाँ ज़बान भी आम फहम है, जो फ़लसफ़ियाना अप्रोच है उनकी, वो कारी के आम कारी से वो मेल खाती है, जो शफ़ीक फ़ातिमा शेरा नहीं, जो उन्होंने नहीं किया या जो नहीं कर पाता कोई भी शायर, उसका अपना एक अंदाज होता है चीज़ों को प्रेजेंट करने का।
मेल खाती है। जी मैम, अगर उर्दू तहज़ीब या उर्दू अदब जो है, चूँकि अदब तहज़ीब की तर्जुमानी करता है और हमारे यहाँ के मसाइल मगरिब के मसाइल से बिल्कुल मुख्तलिफ हैं, तो फिर फेमिनिज़्म के हवाले से मैं बात करूँगा तो हमारे मसाइल अलग हैं, तो उस तरह से हमारा अदब भी तो अलग होना चाहिए, या हमारे मसाइल अलग हैं लेकिन फिर भी हम मगरिब की नक्काली में वो सब कुछ करें जो फेमिनिज्म
क्या अदब सिर्फ मसाइल हैं? हमें पहले ये भी तो सोचना पड़ेगा ना कि हम जब अदब की बात करें तो अदब क्या सिर्फ मसाइल हैं?
नहीं, कम से कम हमारी हमारी जो तहज़ीब के अंदर ही अदब पनपता है ना। नहीं, हमारी तहज़ीब के अंदर ही पनपता है।
नहीं है, हमारी तहजीब के अंदर पनपता है, लेकिन कुछ चीज़ें यूनिवर्सल होती हैं, उनमें आफाकियत होती है, जैसे जज्बे और एहसास, इनमें तो आफाकियत होती है।
जी जी
या जिस फेमिनिज्म की आप, फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये Zamarrud कि अभी बहुत बड़ा सवालिया निशान इस पे है कि उर्दू में फेमिनिज्म है भी कि नहीं।
जी जी बिल्कुल।
जिस शायरी को हम फेमिनिस्ट शायरी कह रहे हैं, दो या तीन नाम हैं, फहमीदा परवीन शाकिर के आखिरी दो मजमुए, फहमीदा रियाज, किश्वर नाहिद, ले दे के यास्मीन हमीद के यहाँ कुछ चीज़ें, शाहिदा हसन के यहाँ, और दो चार लोग, हिंदुस्तान में तो एक भी नहीं।
फहमीदा जी, शफीक फ़ातिमा शहरा को छोड़ के।
नहीं, शफ़ीक फ़ातिमा शेरा फेमिनिस्ट नहीं है।
नहीं, फेमिनिस्ट नहीं है लेकिन वो
हाँ, जिस निसाई अप्रोच की आप बात कर रहे हैं वो शफ़ीक फ़ातिमा शेरा की एक दो नज़मों में आई है, लेकिन वो शऊरी तौर पे उन सारी चीज़ों को लेकर अपने साथ नहीं चलती हैं।
जी जी बिल्कुल। जी जी बिल्कुल।
वही जो मैंने कहा कि जो एहसास है वो तो अंदर से आएगा, लेकिन क्या हमने उसे तहरीक या रुझान की सूरत में बहैसियत फ़नकार कबूल किया है? वो शफ़ीक फ़ातिमा शेरा के यहाँ नहीं है। तो इसलिए उनको हम थोड़ा सा अलग रखते हैं इन शायरात से जिन्होंने बाकायदा तहरीक में भी हिस्सा लिया।
जी
जितनी औरतों की तहरीकें पाकिस्तान में चली या ह्यूमन राइट्स के जितने मामलात हुए, उसमें किश्वर नाहिद और फहमीदा रियाज बहैसियत एक्टिविस्ट भी शामिल रही और वही सब कुछ उनकी शायरी में भी आया।
जी जी बिल्कुल।
वो ऐसी तवक्को हम शफ़ीक फ़ातिमा शेरा से नहीं कर सकते जो एक गोशा नशीन खातून है।
जी जी
ठीक है। रहा सवाल फेमिनिस्ट शायरी का, इन लोगों की शायरी को भी मैं प्रोटेस्ट शायरी के ज़ुमरे में रखती हूँ। ये एहतजाजी शायरी है, चंद एक नज़मों को छोड़ के जो इनके यहाँ हैं, फहमीदा रियाज के यहाँ, उसको छोड़ के मुझे नहीं लगता कि पूरी शायरी फेमिनिस्ट शायरी के ज़ुमरे में रखी जानी चाहिए। फेमिनिज्म उर्दू में कम से कम हिंदुस्तान में तो बिल्कुल नहीं, और पाकिस्तान में भी बहुत कम, बहुत कमज़ोर है।
पाकिस्तान में खाल खाल। अच्छा मैम, हमें जो है अदब का मुतालिया इस तरह करना चाहिए कि जैसे हमारे लिए बहुत मुश्किल है कि हम पाकिस्तानी शायरी या पाकिस्तानी नस्र के हवाले से या पाकिस्तानी अदब के हवाले से इतनी आसानी से गुफ्तगू करें।
हम्म हम्म
उसकी वजह यह है कि हमने पाकिस्तान को उतना पढ़ ही नहीं रखा। ले दे के हम ज़फ़र इकबाल को पढ़ लेते हैं या अहमद मुश्ताक को पढ़ लेते हैं या इंतज़ार हुसैन को पढ़ लेते हैं, और हिंदुस्तान में जो लिख रहे हैं ज़ाहिर है।
हम्म। हाँ,
और यही मामला पाकिस्तान में भी है कि पाकिस्तान वाले भी यहाँ के दो चार नाम, शमीम हनफी को पढ़ लिया या शम्सुर रहमान फ़ारूकी को पढ़ लिया, तो इन्हीं नामों से वाकिफ़ हैं। अब क्या ऐसा वक्त नहीं आ गया है कि हमें हिंदुस्तानी अदब और पाकिस्तानी अदब की एक इस तरह के तौर पर इसको पढ़ना चाहिए? पाकिस्तान का अदब जो लिखा जा रहा है वो बिल्कुल अलग है, हिंदुस्तान का अदब जो लिखा जा रहा है बिल्कुल अलग है, और इसी हवाले से हमें गुफ्तगू भी करनी चाहिए।
बिल्कुल आपने ठीक कहा Zamarrud, ये बात तो बहुत दिन से गालिबन चल रही है कि ज़बान, मौजू और ट्रीटमेंट तीनों सतहों पे हिंदुस्तान और पाकिस्तान का अदब एक दूसरे से बिल्कुल अलग हो गया है। ज़बान एक होने के बावजूद हमारे हालात बदल गए हैं, और उन हालात के बदलने में, हालात के बदलने की जो नौइयत है वो सियासी है, जिस सियासत ने हमारे अदब को भी मुतासिर किया है और हमारे अफसाना निगारों के जहन को या कारी के जहन को भी मुतासिर किया है। तो जाहिर है इसको दो अलग, बल्कि तकाबुली जायज़ा होते रहना चाहिए, हिंदुस्तानी अदब कहाँ जा रहा है, पाकिस्तानी अदब कहाँ जा रहा है, क्योंकि डिफरेंस बहुत शार्प है, लाइन बहुत आसानी से ड्रॉ की जा सकती है।
पाकिस्तानी अदब, जी जी जी। और लाइन ड्रॉ करने का वक्त मेरे ख्याल से आ गया है।
आ गया है, इसलिए भी आ गया है कि अब दो मुल्कों की सियासी और समाजी सूरत हाल और अफराद के किरदार में तब्दीली आ गई है, फ़र्क आ गया है।
जी जी। अच्छा मैम, आखिरी सवाल ये है कि अब आप Rekhta तशरीफ़ लाई, आपको कैसा लगा?
हम्म। जी।
चूँकि ये बहुत कम अरसा हुआ है Rekhta फाउंडेशन के ज़रिए जो उर्दू के हवाले से बात हो रही है, तकरीबन उर्दू अदब की जितनी भी अच्छी किताबें हैं वो अपलोड कर दी गई हैं और आहिस्ता आहिस्ता बाकी किताबें भी आ जाएंगी।
जी। हम्म हम्म
इंटरव्यूज़ का एक सिलसिला है, बहुत लंबा चौड़ा प्रोजेक्ट है। आप यहाँ तशरीफ़ लाई और आप Rekhta.org पर सर्च भी करती होंगी, आपको क्या लगता है इस हवाले से कि ये अच्छा काम हो रहा है यहाँ?
हम्म हम्म। देखिए, मुझे Rekhta से बहुत उम्मीदें हैं, और ये रस्मी जुमला नहीं है कि मुझे Rekhta से उम्मीदें हैं, क्योंकि Rekhta की टीम में जो लोग शामिल हैं, अगर ये यूं ही कोई वेबसाइट होती जो एक कमर्शियल पर्पस के लिए वो की जाती, शुरू की जाती, तो शायद कुछ अरसे बाद इसकी जो सरगर्मियां हैं उनमें कमी वाक़ हो जाती।
जी।
लेकिन अभी मैं देख रही हूँ कि ये सरगर्मियां बढ़ रही हैं, नए नए लोगों को भी Rekhta टीम ने अपने साथ शामिल किया और जो लोग इस टीम से जुड़े हुए हैं उनकी सिंसियरिटी देख के मुझे अंदाज़ा होता है कि आने वाले दिनों में Rekhta एक कामयाब वेबसाइट की हैसियत से हिंदुस्तान और पाकिस्तान, हमने अभी दोनों के फ़र्क की बात की, लेकिन इस मामले में कम अज़ कम हिंदुस्तान और पाकिस्तान दोनों में फ़र्क मिटाने की कोशिश की है।
फ़र्क मिटाने की कोशिश की है Rekhta ने।
दोनों जगह इक्वली पॉपुलर है और पॉपुलर होने की वजह से बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो मैं अभी आपकी लाइब्रेरी भी देख रही थी दरअसल, इस इंटरव्यू से कुछ पहले कुछ वक्त मिला था, और मैंने देखा कि आप लोगों ने जो किताबें Rekhta टीम ने जमा की हैं यहाँ, उनमें बहुत सी ऐसी बुक्स हैं जो रेयर हैं, जो हमें मार्केट में भी नहीं मिलती हैं।
जी
अब कितनी तलाश आप लोगों ने की है उसके लिए, ये वाक़ियतन ज़ाहिर है पूरी टीम काम करी, तो उसको देखते हुए बल्कि मेरा कमेंट तो ये था कि हम अपने यूनिवर्सिटीज़ में इनमें से बेशतर की किताबें ऐसी हैं जो हम अपने यूनिवर्सिटीज़ में भी अब नहीं पाते हैं।
जी बिल्कुल। उसके लिए Rekhta की पूरी टीम जो है मेहनत, ख़ास तौर से संजीव सराफ साहब। जी, जबकि यूनिवर्सिटीज़ की लाइब्रेरीज जो है।
तो ज़ाहिर है ये Rekhta टीम की मेहनत है कि उन्होंने इतना बड़ा ज़ख़ीरा अपने यहाँ जमा किया है और उन किताबों को आने वाले दिनों में आप लोग वेबसाइट पे भी डाल रहे हैं।
जी बिल्कुल, और बहुत सारी किताबें वेबसाइट पे हैं
एक मशवरा मेरा सिर्फ ये है कि जिस तरह हिंदी में उर्दू का बहुत सा अदब तर्जुमा हुआ है या लिप्यांतर हुआ है, ये अगर Rekhta कर सके, कोई ऐसी सूरत बन सके कि हिंदी अदब भी वेबसाइट पे उर्दू में तर्जुमा करके या उर्दू लिप्यांतर में वेबसाइट पे डाला जा सके कि उर्दू का कारी, देखिए मकबूलियत में इजाफा अभी भी हो रहा है, लेकिन अगर आप हिंदी अदब को या दूसरी ज़बानों के अदब को, जैसे पाकिस्तान से जो अदब हमारे यहाँ तर्जुमा होके आ रहा है, बहुत सी किताबें, हाँ, ये सब तो पहले हिंदुस्तान में भी अवेलेबल थे, हमारी लाइब्रेरी में आज भी कुछ पुरानी चीज़ें हैं, लेकिन सार्त्र महा वो हुआ है, जितने नोबेल याफ्ता नॉवेल्स हैं मुख्तलिफ ज़बानों के, वो सब उर्दू में तर्जुमा हो चुके हैं, वो उर्दू के लिए आपने डाल दिए हैं।
हिंदी से उर्दू। जी जी बिल्कुल बिल्कुल, इसके लिए कोशिशें जारी हैं। जी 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 बिल्कुल, हमने बहुत सारी किताबें हैं, दोस्तोवस्की हमारे पास मौजूद है, टॉल्स्टॉय है, ये सब हमने किए हैं। जी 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 जी
लेकिन हिंदी की बहुत सी चीज़ें जो हमारे ही मुल्क की ज़बान है वो उर्दू वालों तक अब भी नहीं पहुंच रही हैं।
जी जी बिल्कुल।
तो मुझे ऐसा लगता है कि हिंदी अदब को भी अगर इसमें शामिल कर लिया जाए तर्जुमे के या लिप्यांतर के हवाले से, तो Rekhta के पार्ट में एक बहुत बड़ा काम होगा, उर्दू की एक बहुत बड़ी खिदमत होगी।
जी जी इंशाल्लाह। जी जी बिल्कुल, इंशाल्लाह हमारी कोशिश रहेगी और ये हम पहुंचा भी देंगे कि इस तरह का काम होना चाहिए।
जी जी,
आप Rekhta तशरीफ़ लाएँ, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
शुक्रिया।